आज के वीडियो में हम बात करने वालें Office Automation होता क्या है हम इसका मेनिंग Office Automation System क्या होता है इसके क्या Examples होते हैं और क्या Benefits होते हैं Office Automation के वो भी हम इसकास करेंगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फीज समिट कर दें जो कि वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना इसके अलवा अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो चाते हैं तो आप मुझे उस टॉपिक का नाम कॉमेंट में बता सकते हैं इसको बढ़ वीडियो बना के अप्लोड कर दूँगा सो बढ़ बेस्टिंग अनी टाइम लेट स्टार्ट ओफिस ओटोमेशन ओफिस ओटोमेशन का सिंपल वट्स में मीनिंग होता है जो भी आप काम करते हो आपने ओफिस में अलग अलग automation tools का यूज करते हैं क्रेट करने के लिए, collect करने के लिए, store करने के लिए, analyze करने के लिए और disseminate करने के लिए किसको office के data को organization और company के अंदर effectively means बिना किसी miss check के next जाता office automation system होता क्या है office automation system अलग-अलग tools जो उनका एक set होता है जिसके दिन हम collect करते हैm, process करते हैं, store करते हैं, retrieve करते हैoff or disseminate है information को हमारे organization के अंदर जो बी अलग-अलग employs होते हैं उनके फिक में team members के बीच मैं और stack holders के बीच में जो organization के अंदर काम करते हैं और organization के बाहर काम करते हैं okay अब दहते हैं office automation system के क्या example होते है इसमें हमार electronic publishing आदाता है जिसके example है word processing, microsoft, office suite, image processing and document storage, video conferencing, office management, communication and collaboration tools जिसमें हमार voicemail और email भी आदाता है facility management, etc next आता है क्या benefits होता है office automation के first human effort minimization through automation जब भी आप कोई काम करता हो manually तो उसमें जादा से जादा employees की जरूरत होती है means जादे-जाद इनसानों की जरूरत होती है, humans की जरूरत होती है बड़ जब आप अपने काम automate करते तो तो उसमें कम human effort की जरूरत होती है, ठीक है अब कम human effort लेंगे तो means कम employees लेंगे जिसके वाईसे जो हमाई cost होगी वो भी कम होगी, ठीक है अब cost काम है और कम लोग काम करें तो औरर-जाद जो होता है means जो हमाई गलती होती है काम करने में या thata को store करने वो भी हमाई काम होगी अब error कम होगी तो हमार做 unit और efficient होगा काम efficient होगा तो हम कहसीं किसके जो overall productivity होगी हमारी काम की वो बढ़ेगे अगर productivity बढ़ेगी तो जो हमाई customer होंगे वो हमसे satisfy होंगे ठीक है तो better customer service होगा real time data available होगा decision making के लिए किसे का मतलब है जब ही हम कोई सा data store करेंगे उसको हम किसी folder में store करेंगे ठीक है तो जब हमें उस data की जरूत होगी हम easily उसको retrieve कर सकेंगे यानि easily निकाल सकेंगे ठीक है जिसके वैसे जो decision making होगी वो fast होगी हमारी company में अब decision making fast होगी तो जो हमारा communication होगा employees के बीच में वो भी हमारा fast होगा इस सब के लावा ये forecasting और KPI monitoring में भी मदद करता है KPI का full form होता है key performance indicators तो आज की इस वीडियो में इतना ही वीडियो बसने है एक तो like करिएगा नहीं एक तो dislike करिएगा कुल question से तो comment में पुछेएगा मिलेंगे आप से next video में thanks for watching